सो वेलकम बैक दोस्तों, आज हम देखेंगे जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है that is okay mid arm okay that is mid arm circumference M U A C ये हमारा टॉपिक अभी चल रहा चल रहा था ओके तो पिछले वीडियो में हमने कवर किया that is the N C P जो है न्यूट्रिशनल केयर प्रोसेस इसके अंदर कितने स्टेप्स है? चार स्टेप्स है। तो चार स्टेप में कौन से कौन से याद रखने के लिए हमने क्या कहते हैं? एडीम करके लगा था ए डी I am और एक डी करके है ओके एडीम तो nutritional assessment nutritional diagnostic nutritional intervention nutritional monitoring and evaluation और लास्ट है हमारा डॉक्यूमेंटेशन ही उतना ही इंपॉर्टेंट है। तो आज ये जितने भी सारे टॉपिक हमारे बचे हैं ओके असेसमेंट का टॉपिक अभी हमारा चल रहा है ओके न्यूट्रिशनल असेसमेंट ओके तो यहाँ पर फिजिकल एग्जामिनेशन के लिए कौन से कौन से मेथड्स है यहाँ पर ओके तो वो हम देख रहे हैं कि जिसकी वजह से बॉडी कंपोजिशन हमें पता लगे ओके तो यहाँ पर mid upper arm circumference okay M U A C and mid arm circumference तो इन दोनों की पहले मैं आपको इमेज दिखा देता हूँ ओके तो सबसे पहले इमेज देखते हैं mid arm upper M A M C का इमेज अगर मैं आपको दिखाऊँ तो इसे हम कहते हैं आप प्रैक्टिकली सॉरी मिड आर्म का दिखाना है आपको तो ये है mid arm okay mid arm upper circumference तो इस तरीके से ये मेज़र किया जा, जाता है ओके मिड आर्म तो ये देखिए यहाँ तक ओके मिड आर्म तो यहाँ तक आपका मिड आर्म अपर सरकमफरेंस को मेजर किया जाता है। दूसरा है ये था हमारा मिड आर्म सरकमफरेंस ओके दूसरा जो हमारा है that is a M U A C okay M U A C में ये मिड अपर आर्म सरकमफरेंस तो ये यहाँ तक जो रहता ये हम मेजर करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो आप रेड और ग्रीन जो यहाँ पर दिखा है रेड मतलब सेवियर एक्यूट माल न्यूट्रिशन और मॉडरेट एक्यूट माल न्यूट्रिशन तो अगर उसका जो रेड अगर आ रहा है zero to eleven point five centimetre तक आ रहा है तो क्या है? माल नरिश माल न्यूट्रिशन है। और दूसरा अगर येलो में है तो क्या है? मॉडरेट है और ग्रीन में है तो कोई भी माल न्यूट्रिशन नहीं है। तो आप भी ये मेज़र कर सकते हो, ये टेप आपको अमेज़न के ऊपर भी अवेलेबल है, ओके, आप खरीद सकते हो। ओके तो इस तरीके से आपको समझ में आ रहा है कि अपर आर्म सर्कमफरेंस में हम क्या कर रहे हैं और मिड आर्म। तो अपर आर्म हमें क्या बताता है सर्कमफरेंस? तो present what both muscles and fat जो स्टोर होता है, okay muscles and fat, muscles and fat जो है वो यहाँ पर हमें बताता है, ओके हम मेजर करते हैं इसके मदद से। दूसरा है upper arm sorry mid arm circumference, एक अपर एक मिड आर्म है, आर्म के बीच में, बीच में, ओके। और यहाँ पर अगर अपर आर्म इसलिए बोला बोला इसको, ओके, क्योंकि अपर आर्म में हम ओनली सर्कमफरेंस ले रहे हैं, यहाँ पर क्या ले रहे हैं ओनली जो हैंड का सर्कमफरेंस, और यहाँ पर क्या ले रहे हैं पूरा हम लेंथ ले रहे हैं यहाँ पर, इसलिए मिड आर्म मसल सर्कमफरेंस। तो ये इस क्या एस्टिमेट करता है, मसल क्या है skeletal muscle mass, and इस कैलकुलेटेड क्या करते हैं कि M A M C that is a mid arm <clears throat> muscle circumference is equal to mid upper arm circumference, दोनों भी सेंटीमीटर होंगे, माइनस आपको करना है three point one four into T S H in T S F in centimetre. Okay, next यहाँ पर है, तो यहाँ पर देख सकते हो for the female and male आप देख सकते हो कि स्टैंडर्ड से यहाँ पर है और मिड अपर आर्म सेंटीमीटर्स में जो आता है twenty point nine, one point nine, तो ये क्या दिखाता है नाइन्टी परसेंट परसेंट यहाँ पर है, एटी परसेंट। ओके, तो percentage less than standard indicate may interpret what mild जो है या मॉडरेट जो है या फिर सेवियर डिप्लेशन या फिर माल न्यूट्रिशन यहाँ पर सजेस्ट करेगा। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर है हमारा waist hip circumference. Okay, waist hip W H R. तो वेस्ट हिप सर्कमफरेंस का आपको पहले मैं दिखाता हूँ फोटो ताकि आपको समझ में आ जाए। तो ये है वेस्ट हिप अपर आर्म। तो यहाँ पर आप ये जो देख रहे हैं that is a apple shape या फिर पियर शेप जो होता है, तो ये जो एरिया होता है यहाँ से यहाँ तक का जो एरिया होता है इसे हम वेस्ट, ओके, वेस्ट जो ओके बोलते हैं। तो क्या है हमारा यहाँ पर वर्ड, वेस्ट टू हिप जो रेशो है यहाँ तक हम मेजर कर, करते हैं। That is यहाँ से अगर हम देखें, ओके, तो आप मैं जो यहाँ पर माउस दिखा रहा हूँ आप देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो एरिया रहता है आपका, okay, that is the yes waist to hip ratio. और ये कभी एप्पल शेप होता है या फिर कभी पियर शेप होता है। तो ओके, तो यहाँ पर हम देखते हैं। अब यहाँ पर आपको पता है रेशो जो है, okay, the ratio differentiate between the android and gynoid क्या है ओबिसिटी। यहाँ पर दो चीज़ें आपको लग, याद में रखने थे, एंड्रॉयड, ओके, एंड्रॉयड मतलब एप्पल शेप और दूसरा होता है gynoid, okay, gynoid, android and gynoid. तो गाइनॉइड जो होता है, गाइनॉइड का क्या होता है पर gynoid refer to the what fat distribution at hip and thigh. तो यहाँ पर जो फैट डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो हिप एंड थाई के बीच में हो रहा है। एंड अगर एंड्रॉयड एप्पल शेप, यहाँ पर क्या हो रहा है, apple shape distribution refer to the yes, uh, distribution with increase the deposition toward the abdomen and waist. यहाँ पर एब्डोमेन और वेस्ट एरिया जो है वो क्या होगा, एप्पल शेप की तरह। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर waist circumference is the smallest circumference between nipple and top of thigh. जैसे कि मैंने बता, बताया आपको, ओके, कि हमारा पोर्शन जो होता है यहाँ से लेकर जो यहाँ तक पोर्शन होता है हमारा, ओके, डायग्राम के ऊपर, तो ये जो हमारा पोर्शन होता है यहाँ से लेकर यहाँ तक, that is the yes waist Okay, that is the waist to hip circumference ratio. Okay, next है हमारा बायो इलेक्ट्रिकल इम्पिडेंस एनालिसिस। तो इसके मदद से बी एम आई हम कैलकुलेट कर, करते हैं। आपको पहले फ़ोटो दिखा देता हूँ, आपको अंडरस्टैंडिंग होगा। ओके, तो फ़ोटो में मेरे पास जो आपके पास फ़ोटो है वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ फ़ोटो क्या रहेगा। तो ये एक्चुअली ये जो फ़ोटो है, ये फ़ोटो आप देख सकते हैं यहाँ पर फैट परसेंटेज आ रहा है और बी एम आई आ रहा है। तो ये मॉडर्न मेथड है। यहाँ पर दो इलेक्ट्रोड होता है, ये एक यहाँ पर एक इलेक्ट्रोड है, ओके, एक यहाँ पर इलेक्ट्रोड है और दूसरा यहाँ पर इलेक्ट्रोड होता है। दो इलेक्ट्रोड हमारे बॉडी को लगाए जाते हैं। तो अभी तो डायरेक्ट मशीन्स आ गए, पहले ऐसे इलेक्ट्रोड हुआ करते थे। ओके, तो पहले ये ऐसे दो इलेक्ट्रोड आप कैसे भी कर सकते हो, ऐसे दो इलेक्ट्रोड और करंट पास होता है हमारे बॉडी से। Fat free mass and total body of water. तो देखते हैं कैसे कैलकुलेट करते हैं। ओके, तो हमारा जो अभी नेक्स्ट पॉइंट है, ओके, तो आप आई होप आपको जो मैंने बताया वो समझ में, body electrical impedance analysis. Okay, तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं, use for body fat analysis के लिए हम यूज कर रहे हैं, जैसे कि फैट के लिए एनालिसिस। ओके, फैट एंड इसमें क्या करते हैं, इलेक्ट्रोड जो है वो पेशेंट की जो दो एस पेशेंट को हम electrode to the extremities of patient हाथ पे हम लगा देते हैं। Okay, and to the opposite analysis technique based on principle that compare fat tissue and lean tissue has greater electric conductivity. तो यहाँ पर जो लीन अगर किसी का, ओके सॉरी, लीन टिश्यू अगर है, ओके, तो इसके क्या होता है, हायर क्या होता है, इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी जो होता है वो हाई होता, होता है एंड लोअर इम्पिड इम्पिडेंस। और उसके अपोजिट जो होता है दैट इज अगर आपका जो लीन मास नहीं होता क्या है, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी जो होता है वो क्या होगा, हाई क्या होगा, लो होगा वहाँ, वहाँ पर। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर हमारा okay the safe and non invasive method, और एक, एक सेफ मेथड है non invasive method for the body composition analysis के लिए। नॉन इन्वेजिव मतलब क्या होता है, विदाउट एनी कट को, बॉडी को कोई भी हमें कट या फिर इंजुरी करने की ज़रूरत नहीं है, विदाउट सर्जरी प्रोसीजर है एंड रैपिड भी है and measure the assessing body composition. Okay, तो इस तरीके से ये हम मेजर कर रहे हैं। यहाँ पर क्या मेजर करते हैं, फैट या फिर body composition. Okay, fat analysis हो रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर है physical signs and indicative और सजेस्टिव माल न्यूट्रिशन। तो इस चार्ट को आप एक बार पढ़ लो। ओके, नॉर्मल अपीयरेंस क्या होता है, sign associated with malnutrition, possible disorder और nutrition deficiency and possible न्यूट्रिशन प्रॉब्लम्स। तो यहाँ पर नॉर्मल दिया है, हेयर कैसे होने चाहिए हमारे, shiny, firm, not easily pluck, okay, easily pluck नहीं होना चाहिए, निकलनी चाहिए इजीली अगर आप प्लक करते हो तो, ओके। अब ऐसा नहीं है, अगर आपके कोई माल न्यूट्रिशन है तो उसमें क्या होगा कि आपके डल एंड ड्राई हेयर्स होंगे, लैक शाइन उसमें नहीं होगा, okay, flax shine, easily pluck. तो अगर आप माल न्यूट्रिशन हो तो ये प्रॉब्लम हो गई। दूसरा इसमें क्या है कि प्रॉब्लम डिसऑर्डर या फिर न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी क्या हो सकती है, तो क्वाशियोरकोर या फिर लेस कॉमनली मैरास्मस हो सकता है, ये न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर हो सकते हैं। Okay, possible non nutritional problem क्या है कि न्यूट्रिशन का प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा प्रॉब्लम क्या हो सकता है कि एलोपेशिया, ओके, जेनेटिक हो सकता है एलोपेशिया, ओके। तो ऐसे आपको बहुत सारे फेस कैसा होना चाहिए, आइज नॉर्मली कैसे चाहिए, तो ये सारे टेक आप पढ़ सकते हो। ये नॉर्मल है, अगर माल नरिश रहा तो ऐसा होगा, अगर कोई न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी कौन सी होगी तो ये यहाँ पर बताया गया है। और पॉसिबल अगर न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी नहीं है कुछ और होगा तो क्या होगा, ओके, यहाँ पर ये भी बताया गया है। नेक्स्ट है हमारा, ओके, तो आप ये पढ़ लो। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है अभी first step in the nutritional care process that is, okay, तो ये बहुत ही क्रूशियल स्टेप है। तो that is nutritional जो हमारा एज होता है असेसमेंट, यहाँ पर हमारा असेसमेंट पॉइंट क्या होता है यहाँ पर ओवर हो जाता है। हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। आज टाइम लगने तो, लेकिन आज पूरा खत्म करके कर लेंगे ताकि नेक्स्ट हमें जो रिहेबिलिटेशन और पेशेंट काउंसलिंग है उसकी तरफ बढ़ेंगे हम कल। ओके, सो न्यूट्रिशनल डायग्नोसिस क्या है, तो न्यूट्रिशन डायग्नोस्टिक क्या है इधर, identification and labelling that describe an actual occurrence and potential for developing a nutritional problem that dietetic professional are what treating independently. Okay, तो यहाँ पर क्या होगा, आइडेंटि डायग्नोस्टिक मतलब क्या है, आइडेंटिफिकेशन यहाँ पर होगा कि आपको क्या न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम है एक्चुअली, वो हम आइडेंटिफाई लिख सकते हैं nutritional, okay, nutrition, sorry, nutrition problem, okay, ये हम यहाँ पर आइडेंटिफाई करेंगे। ओके, अब at the end of the assessment data जो क्लस्टर हुआ है, एनालाइज एंड सिंथेसाइज, जो डाटा हमने असेसमेंट से लिया है उसी से आइडेंटिफाई होगा। अब मैं चार ही स्टेप अगर आपको एक सिंपल वर्ड में बताऊँ तो चार स्टेप में हो क्या रहा है पता है, हम असेसमेंट करें, सबसे पहले पेशेंट से बातचीत की, पेशेंट का हमने फिजिकल एग्जामिनेशन किया, उसके जो भी लेबोरेटरी वैल्यू थे उसे एनालाइज किया और समझा कि इसे डिसीज़ क्या है या फिर न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम क्या है। फिर डायग्नोस्टिक मतलब आइडेंटिफाई कर लिया हमने पिछले डाटा के असेसमेंट के बेसिस पे आइडेंटिफाई कर लिया। अब आइडेंटिफाई करने के बाद अब क्या आएगा आपका थर्ड स्टेप, इंटरवेंशन। ओके, तो इंटरवेंशन में क्या होगा, just the specific set of activities. Okay, तो इंटरवेंशन में हम क्या करेंगे, उसको कि डिपेंडिंग ऑन द यस उसे एक डाइट प्लान सजेस्ट करेंगे इंटरवेंशन में। डाइट प्लान डिपेंडिंग ऑन उसकी डाइट हिस्ट्री ओके हम उसे डाइट प्लान सजेस्ट करेंगे। सजेस्ट करने के बाद इंटरवेंशन में सजेशन हो गया, अब करेंगे मॉनिटरिंग लास्ट स्टेप होगा मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन कि जो हमने उसे डाइट प्लान दिया है वो एक्चुअली उसके ऊपर या उसके जो न्यूट्रिशन रिलेटेड प्रॉब्लम है या जो डिसीज़ है उसके ऊपर एक्चुअली वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये हम देखेंगे। अगर नहीं कर रहा है तो उसके अंदर हमें मॉडिफिकेशन करने पड़ेंगे, सप्लीमेंट्स ऐड करने पड़ेंगे, उसे वो सूट हो रहा है कि नहीं, बहुत सारी चीज़ें हैं तो वो हम करेंगे। उसके बाद में लास्ट स्टेप होगा डॉक्यूमेंटेशन। जितना भी हमने एक डॉक्यूमेंटेशन, जितना भी हमने इसमें ओके, तो हर एक पेशेंट का एक डॉक्यूमेंट, एक फाइल सेपरेट हम बनाएंगे, ऐसे क्योंकि बहुत सारे पेशेंट हो गए हॉस्पिटल में, हर एक पेशेंट का आपको अलग-अलग फाइल बनाने होंगे और वो फाइल ही आपकी लिंक होगी या वो फाइल ही आप यस बिटवीन जो प्रोफेशनल से आप यस जो फिजिशियन होगा या डॉक्टर होगा, जब उससे बात करोगे तब आप आपका जो भी डाटा है उसके ऊपर आपने लिखा हुआ है तो वो आप बताओगे कि मैंने रोज़ इसका इसे डाइट प्लान दिया तो इसके वजह से क्या-क्या इंप्रूवमेंट हो रहा है, तो आपके लिए एक लिंक की तरह काम करेंगे, एक फॉर्मेट आप, आप बनाओगे। ओके, तो यही पूरी की पूरी स्टेप है, यही आपको बस थोड़ा इंग्लिश में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज में यहाँ पर बताया गया है और पिक्चर देते तो I think थोड़ा रिलेट हो पाता, लेकिन कोई भी पिक्चर यहाँ पर ignou ने प्रोवाइड नहीं किया। ओके, यही पूरी स्टेप्स है। ओके, अब यहाँ पर आ, हमें यही पढ़ेंगे कि लिखना कैसे, इसीलिए हम देख रहे हैं। ओके, न्यूट्रिशन डायग्नोस्टिक क्या है अभी है, at the end of assessment step the data are what cluster, वही हमने किया। और यहाँ पे assessment data, naming the nutrition diagnostic, वही हमारा आइडेंटिफाई करेंगे, selecting appropriate intervention and tracking the progress. Intervention मतलब यहाँ पर डाइट प्लानिंग की बात हो रही है। Okay, and progress in attaining those expected outcome. तो इंटरवेंशन में अब हम देंगे उसे एक्चुअल डाइट प्लान। तो थर्ड स्टेप हमारा जो है that is the okay intervention. पहला ही स्टेप बहुत ज़्यादा क्रूशियल होता है क्योंकि उसमें फिजिकल एग्जामिनेशन और बहुत सारी है पेशेंट की हिस्ट्री वगैरह, डाइट हिस्ट्री, बहुत कुछ करना पड़ता है, इसलिए पहला स्टेप बहुत ज़्यादा क्रूशियल और इंपॉर्टेंट होता है। ओके, और थर्ड स्टेप में क्या है, इज अ सेट ऑफ क्या activities associate with what, with material use to address the problem and identify the steps. <clears throat> Okay, purpose is plan action. क्या होगा यहाँ पर डायरेक्ट अभी यहाँ पर implementation of yes plan action intended to change the nutrition related behaviour, risk factor and environmental condition यहाँ पर। ओके, ये चेंज करना है अभी न्यूट्रिशन रिलेटेड जो बिहेवियर है वो आपको चेंज करना है। तो यहाँ पर मोस्टली तीन स्टेप्स है, सिलेक्टिंग, प्लानिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन। तो पहले आपका यहाँ पर तीन स्टेप के अंदर ये हो रहा है। ओके, तो तीन स्टेप मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, न्यूट्रिशन, ओके, इंटरवेंशन या ना आप बोल दो। ओके तो यहाँ पर पहला है हमारा क्या है, सिलेक्टिंग, क्या करना है, सिलेक्शन है, यहाँ पर सिलेक्टिंग करेंगे। दूसरा है प्लानिंग, ओके दूसरा क्या है हमारा प्लानिंग, और तीसरा हमारा इम्प्लीमेंटेशन, इम्प्लीमेंटिंग। ओके तो सबसे पहला है selecting the appropriate actions. Okay इसकी वजह से क्या होता है, मीट द क्लाइंट और न्यूट्रिशन नीड्स जो है उसकी मीट होगी। ओके तो selection of nutrition intervention is what influenced by a nutrition diagnostic and provide a basic upon which the outcome are measured and evaluated. क्या है इसका मतलब कि यहाँ पर हम जो nutritional diagnostic, okay, influence the by a nutritional diagnostic and provide क्या base upon outcome are measure. तो यहाँ पर first prioritize the nutrition diagnostic जो है आइडेंटिफाई करेंगे। फिर सेवरिटी ऑफ द प्रॉब्लम क्या है, सेवरिटी क्या है उसकी, सेवरिटी क्या है एंड सेफ अर्जेंसी देखेंगे सेवरिटी क्या है, safety and need of the patients, ये यहाँ पर सारी चीज़ें पहले सिलेक्ट करेंगे हम। ओके फिर base, okay identify the science base ideal goal and objective. Next है प्लान में economy and social resource of patient and their family जो है ये आपको देखना है कि उसका भाई इकोनॉमिक एंड सोशल जो है ये भी आपको देखना पड़ेगा कि भाई उसका जो इनकम है वो उस तरह भी आपको देखना है, नहीं तो ऐसा हाई डाइट प्लान दे दोगे कि वो अफोर्ड ही नहीं कर पाए, तो वो भी आपको चीज़ें यहाँ पर याद में रखनी है। ओके और उसे एक बजट फ्री आपको डाइट प्लान देना पड़ेगा। ओके तो ये यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन होगा। ओके यहाँ पर आप एग्जाम्पल के थ्रू बताएँ, इंक्रीजिंग और decreasing weight, blood pressure, laboratory value, it is expected outcome should be clear, should be clear and conceive. Okay write in observable and measurable terms में आपको इस चीज़ों को राइट करना है कि पेशेंट का, यस प्रीवियस वेट क्या है, आपने जब डाइट प्लान दिया उसके बाद में उसमें चेंजेस होने चाहिए, ब्लड प्रेशर क्या है, लेबोरेटरी वैल्यूज़ क्या है, ये सारी चीज़ों को ध्यान में रख के आपको एक उसे डाइट प्लान देना पड़ता है। Implementation translate the assessment data into the strategy. Implementation में क्या करेंगे, जो भी डाटा हमने कलेक्ट किया उसकी, यस जो भी डाटा है उसका वेट, हाइट, वेट, उसके बाद में उसका ब्लड प्रेशर, लेबोरेटरी वैल्यू, सारी चीज़ों को असेसमेंट करने के बाद फिजिकल एग्जामिनेशन किया, तो इसे अब implementation translate the assessment into the strategy and activities and intervention that will enable the patient to meet what objective establishment might include the what इसमें बोला है might include, obviously diet plan देंगे हम एंड न्यूट्रिशनल काउंसलिंग देनी पड़ेगी, educating the patients and providing a food और supplements. Okay, changing the mode of feeding, अगर पॉसिबल हो तो मोड ऑफ फीडिंग हम उसे चेंज करेंगे, अगर depending on the condition of patient. Advise the financial and food resource, budget free diet आपको उसका देना। Initial plan may be to alter. Okay, next है हमारा इम्प्लीमेंटेशन में यहाँ पर और कहा कि action phase of nutrition care process, इसमें लिखना कैसे बहुत वही चीज़ें यहाँ पर बताई गई थे। वैसे तो कुछ नहीं, यहाँ पर diet प्लान ही देना है। ओके, और काउंसलिंग यहाँ पर करनी है। मैंने आपको स्टेप जो है इन प्रोसेस में बहुत ही शॉर्ट प्रोसेस है, लेकिन इसको इसने जो यहाँ पर कॉम्प्लिकेटेड बहुत ज़्यादा कर दिया इन्होंने इसके अंदर। Dietetic professional plan of nutritional care, we as we as a dietetic professional may actually do the intervention, action तो लेनी पड़ेगी, मे और include the delegating और coordinating the nutritional care with other provider. Okay, और इसके साथ में आपको कोऑर्डिनेटिंग करना पड़ेगा nutritional care with other providers. Okay, and we need to work collaborate collaboratively with the what patient और क्लाइंट और देयर फैमिली, उनके साथ आपको यस कोलैबोरेटिव वर्क करना पड़ेगा, हम्बली आपको उनसे बात करनी पड़ेगी पड़ेगी। क्लाइंट जो है drive the process is a key element of success of this steps. Okay, client driven process. Next last है हमारा, मतलब diet प्लान देना है, बस इतना ही आप समझ लो, उसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर nutrition monitoring and evaluation. तो nutrition monitoring and evaluation क्या है, यहाँ पर क्या होगा पेशेंट का रिव्यू द मेजरमेंट, जो भी हमने diet प्लान दिया उसका क्या होगा, review the measurement of patient client और patient status at a pre determined follow up. क्या करेंगे, फॉलो अप लेंगे by the regular follow up with regard to the nutrition diagnostics and intervention plan, goal, outcomes. Evaluation में क्या होगा, कंपैरिजन क्या होगा, करंट फाइंडिंग जो होगी आपकी विद अ प्रीवियस स्टेटस जो है, यहाँ पर आप क्या करेंगे, कंपैरिजन करेंगे कि यहाँ पर कुछ वो diet प्लान देने की वजह से यहाँ पर कितना इम्प्रूवमेंट हुआ। वही चीज़ें हैं, बार बार वही वही चीज़ें आपने सुनी होगी यहाँ पर, क्योंकि वही बोला गया है बार बार। पर्पस जो है degree to which the progress okay is being made, कहाँ तक प्रोग्रेस पहुँचा है। अगर पेशेंट का प्रोग्रेस टेन परसेंट पे था तो पेशेंट का प्रोग्रेस अभी फिफ्टी परसेंट पे चला गया है या फिर ट्वेंटी परसेंट पे चला गया है। ओके, जो आपका गोल था न्यूट्रिशन गोल, क्या वो पूरा हुआ? ओके, तो वो देखो वहाँ पर आपको इवैल्यूएशन कर, करना है, नहीं होगा तो चेंजेस करने पड़ेंगे। Okay, and desirable outcome being met. Okay, include the three distinct and inter related process. यहाँ पर भी थ्री प्रोसेस है, तो तीन प्रोसेस में आपका है मॉनिटरिंग, प्रोग्रेस, नेक्स्ट है आपका आउटकम्स प्रोग्रेस एंड नेक्स्ट है इवैल्यूएशन। मोई आप बोल सकते हो, मॉनिटरिंग, आउटकम एंड इवैल्यूएशन। तो मॉनिटरिंग में क्या होगा, check the patient understanding and compliance with the plan, कि जो, जो प्लान दिया है उसके ऊपर वो फिक्स है कि नहीं है, कॉम्प्लियंस मतलब फिक्स है कि नहीं, जो diet प्लान है उसके ऊपर फिक्स है कि नहीं, ये आपको मॉनिटर करना है। प्रोवाइड एविडेंस दैट प्लान जो है is not changing patients behaviour और स्टेटस। ओके, तो जो आपका एक एविडेंस बेस होना है कि जो आप प्लान बना रहे हो वो पेशेंट्स के बिहेवियर या स्टेटस के हिसाब से होना चाहिए। ओके, ये भी आपको स्ट्रैटेजी बनाए and support the conclusion with the evidence. Okay, तो आप उसे भी बता, बता सकते हो, एजुकेट कर सकते हो उसे काउंसलिंग के थ्रू। पेशेंट जैसे मान जाता है, अगर आप जब बताते हो उसे कि इसकी वजह से आपकी रिकवरी फास्ट होगी, यस, जब आप बताओगे उसे तब पेशेंट को, तभी उसको इंटरेस्ट आएगा वो diet लेने में, नहीं तो वो लेगा ही नहीं diet. ओके, क्योंकि पहले ही बीमार है, उसे पहले ही खाने की इच्छा खत्म हो गई और उसे diet प्लान देना है, समझ रहे हो आप, वो बेड रिटर्न हो सकता है या फिर यस ऐसे पेशेंट को diet प्लान देना, देना है आपको। ओके, तो आपको उस समय क्या चीज़ों का ख्याल रखना है वो आपको समझ में आना चाहिए। ओके, इसलिए इसे आर्ट बोला गया। डिफ़िकल्ट जॉब होती है डाइटिशियन की, ऐसा कुछ नहीं कि बहुत ईजी जॉब है डाइटिशियन की, बिल्कुल भी नहीं। Okay, select the outcome indicator that are relevant to nutrition diagnostic और सिंग और सिम्टम्स। अब आउटकम जो है, आउटकम इंडिकेटर क्या होंगे हमारे लिए, that are what relevant to nutrition diagnosis and symptoms. Okay, ये हमारे लिए आउटकम हो। यूज क्या है, स्टैंडर्डाइज इंडिकेटर करो, फैसिलिटेट इलेक्ट्रॉनिक चार्टिंग, कोडिंग और आउटकम मेजरमेंट्स जो है हम लेंगे। ओके, फिर से जो वैल्यूज़ है आपके न्यूट्रिशन डायग्नोस्टिक के अंदर, यहाँ पर सिम्टम्स यहाँ पर उसके कम हुए क्या, जो सिम्टम्स थे डिसीज़ के वो क-, थोड़े कम हुए, हुए क्या, बेटर स्टेज में अगर पेशेंट गया या नहीं, वो चीज़ें हैं। ओके, इवैल्यूएट आउटकम, जो आउटकम आया आपका उसे करंट फाइंडिंग से प्रीवियस फाइंडिंग के साथ क्या करो, कंपेयर करो, एंड आपका गोल अचीव हुआ या नहीं हुआ, जो आउटकम चाहिए था वो आया नहीं आया, वो देखो। Okay, patient nutrition requirement है are begun to meet and can for example mean of nutritional index के थ्रू आप पता लगा सकते हो कि उसका यस जो आपका न्यूट्रिशनल गोल है या रिक्वायरमेंट है वो मेट हुआ या कंप्लीट हुआ या नहीं। तो इसके लिए आपको actual intake of nutrient minus desirable intake upon desirable intake के थ्रू आप निकाल सकते हो। ओके, एक्चुअल इंटेक जो है exceeds the desirable इंटेक, ओके। अगर एक्सीड हुआ जो एक्चुअल इंटेक है उस पेशेंट का, तो एक्चुअल इंटेक है, अगर वो आपने जो दिया diet प्लान अगर वो डिजायरेबल से एक्सीड हुआ तो ये पॉजिटिव साइन है। अगर उसका यस जो एक्चुअल इंटेक है वो अगर कम रहा तो is a negative, as a desirable से अगर कम रहा तो निगेटिव परसेंटेज है, ओके। तो ये इसमें न्यूट्रिशनल इंडेक्स भी आपको थ्रू आपको बता देता है कि आपका न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट मेट हुआ या नहीं हुआ। नेक्स्ट है डॉक्यूमेंटेशन, लास्ट स्टेप हमारा डॉक्यूमेंटेशन। तो डॉक्यूमेंटेशन में क्या है, यहाँ पर जितना भी आपने न्यूट्रिशनल असेसमेंट हुआ, डायग्नोस्टिक हुआ, इंटरवेंशन हुआ, मॉनिटरिंग हुआ, ये सारे के सारे प्रोसेस एक डॉक्यूमेंटेशन के थ्रू लिखना पड़ता है। और इसका एक फॉर्मेट होता है, ओके, यहाँ पर हम फॉर्मेट बताया गया है, that is a S O A P. क्या है इसका? सब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव, असेसमेंट, प्लान जो है, ओके, दैट इज द, ये फॉर्मेट में आपको लिखना है, ओके। हेल्प द पेशेंट क्या होता है इसके, it help the patient to understand, patient को अंडरस्टैंड करने में आपकी हेल्प होती है। And the nutritional care plan जो, understand the nutritional care plan and their role in a process, एक डॉक्यूमेंटेशन के थ्रू आप लिख सकते हो, क्योंकि हर स्टेज पे आप लिखें, हाँ इतना प्रोग्रेस हुआ, आज इतना हुआ, ये डॉक ये ले, यस जितना ये भी diet प्लान दिया है ये प्रॉपरली यस कॉम्प्लायंस है उसके ऊपर, फिक्स्ड है उसके ऊपर नहीं है, ओके, वो सारी चीज़ें आपको वो वहाँ पर लिखना पड़ता है। इसके फिजिकल मेजरमेंट पहले क्या थे, अब क्या है, ओके, ये आपको चीज़ें सारे के सारे नोट डाउन करने पड़ते हैं। Communication tool with the members of health care, तो एक कम्युनिकेशन आपका टूल बन जाता है एक डॉक्यूमेंट कि आप जब, अ, वहाँ पे फिजिशियन या फिर हेल्थ केयर टीम से आप जब बात करोगे वहाँ पर, तो एक आप, आपके जब फाइल होगी तो आप एक कम्युनिकेशन टूल बन जाएगा आपका, okay. And is a what, इसे हम frequently use for what medical record या फिर प्रॉब्लम ओरिएंटेड रिकॉर्ड भी हम इसे बोलते हैं, P O M R, okay, P O M R. This provide what, एक व्हीकल की तरह काम करता है ये document for all the patient, patients problems जो है, and coordinate of what database, problem list, initial care, okay, four major parts यहाँ पर है, consist of four major part. एक डाटाबेस होगा, problem list, initial care plan and progress note, okay. तो एंट्री जो होगी मेडिकल रिकॉर्ड में वो आपको जैसे कि एस ओ पी के द्वारा, सोप के द्वारा, एक एस ओ पी बोलते हैं, एस ए ओ पी, तो ये क्या है S O A P, S O P के द्वारा हम ये वर्ड हमने, अ, अगर आप लेबोरेटरी में जाते हो वहाँ पर भी S O P word use करते हैं। वेरियस हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स जो है and dietitian and nurses, social worker routinely collect the much information, okay, तो ये भी यही यूज़ करते हैं, नर्सेस हो, फिजिशियंस हो, ओके। नेक्स्ट यहाँ पर है सब्जेक्टिव में हम क्या करेंगे, तो सब्जेक्ट जो है यहाँ पर चार स्टेप है। सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट में डाटा जो है obtain from the record, patient से जो डाटा मिला है वो लिख लेंगे, एंड फैमिली से जो मिला है वो लिख लेंगे। उसके बाद में क्या है ऑब्जेक्टिव डाटा, जो डाटा फ्रॉम द टेस्ट आया हमें या फिर डायग्नोस्टिक से आया, एनालिसिस से आया, वो लिख लेंगे। और लास्ट स्टेज है असेसमेंट, Interpretation of the patient status based on the subjective and objective data. ऊपर के डाटा के ऊपर हम असेसमेंट देंगे, वहाँ पर हमारे असेसमेंट्स क्या है असेस करेंगे उसे। नेक्स्ट है हमारा प्लान। ओके, सो प्लान जो होता है हमारा यहाँ पर, okay, specific plan are okay dealing with each problem. एक स्पेसिफिक प्लान होगा हमारे for dealing with each problem, एक स्पेसिफिक प्लान बनाते हैं हम for the dealing with each problem, such as specific treatment plan होगा वो, या फिर न्यूट्रिशनल केयर प्लान जो है, एक प्लान बनाना पड़ता है हर पेशेंट के लिए। And modify the diet, counselling goal, ठीक है, ये इसे ये भी फूड नहीं यूज़ हो रहा है, फूड एलर्जी हो रहा है, तो आप चेंज करना पड़ता है डाइट, तो वो भी हिस्ट्री लिखनी पड़ती है कि इसे मैंने ये डाइट दिया था, उसके बाद में हमने इसमें मॉडिफिकेशन किया, फिर जाके इसमें ये ऐसा ऐसा आउटकम आया, सारी चीज़ें हम वहाँ पर लिखते हैं। ओके ओके, तो हो सके तो मैं आपको एक रील्स में एक कैसे डाइट प्लान देते हैं, एक अगर मुझे वहाँ पर मिला तो आपको एक, एक डॉक्यूमेंटेशन या फिर एक पेशेंट की डॉक्यूमेंट जो होता है वो आपको मैं दिखाऊंगा यस रील्स के अंदर। ओके, ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग और भी बढ़े। ओके, तो this is all about what the nutritional assessment, nutritional diagnostic, okay, that is a NCP। तो this is all about NCP। ज़्यादा कुछ यहाँ पर आ, बताया नहीं गया कि कैसे क्या कैलकुलेट करना है वगैरह, तो वो चीज़ें मे बी हम जो और टॉपिक देखेंगे आगे तो और हमें क्लियर होगा। ओके, तो ये हमारा इस टॉपिक का पहला टॉपिक है। ओके, तो क्लिनिकल एंड Therapeutic Nutrition ये हमारा सब्जेक्ट चल रहा है। ओके, तो हम लास्ट टॉपिक जो हमारा भी बचा है that is the importance of coordinated and nutritional rehabilitation service. तो ये टॉपिक हम देखेंगे कल, और इसी के साथ हमारा जो टॉपिक है ये जैसे हमारा टॉपिक ओवर होता है तो एक पूरा जो हमारा यस चैप्टर है वो यहाँ पर ओवर हो जाएगा। ओके, तो I hope आपको चीज़ें समझ में आ रही है। अगर कुछ डाउट रहता है तो नीचे आप कमेंट में दो मुझे, मैं आपको बताऊंगा। ओके, जितना हो सके मैं आपको बताऊंगा। ओके, तो that's all, आज के लिए इतना ही। कल हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक।